कभी बचपन में शक्तिमान सीरियल आता था और उसमें एक टर्म आती थी, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। तो आज हमारा मन किया कि निबंध की छोटी छोटी मगर मोटी बातें इन मोटी मोटी किताबों के जंजाल से निकालने के लिए मैं आपके लिए कुछ लेकर आऊं। जो पीछे है ये भी किसी काम का ही है, जो हमारे हाथों में है ये भी किसी काम का है। सवाल उठता है कि निबंध कहाँ से पढ़ें। कोई दुनिया की बात नहीं, मुद्दे की बात, बहुत छोटी सी बात, लेकिन बड़े काम की बात। ये 10-15 मिनट हमको दे दीजिए, निबंध कहाँ से पढ़ें, इस झंझट से सदैव के लिए मुक्ति पा जाइए। तो जब भी आप किसी से राय मशवरा करते हैं तो वो आपको बहुत सारी किताबों के नाम बताता है। कोई कहता है परीक्षा मंथन की किताब ले लीजिए, कोई कहता है जी वो निशांत जैन की बहुत बढ़िया किताब आती है, तो कोई कहता है कि जी योजना से पढ़ लीजिए, तो कोई आपसे कहता है कि ये घटना चक्र की किताब निबंध वालों ने छापी है, इसमें से पढ़ लीजिए। बहुतों किताबें हैं, एक महत्वपूर्ण संस्थान है उसकी भी किताबें बाजार में अवेलेबल हैं निबंध के साथ। सवाल उठता है कौन किससे पढ़े, ये बड़ा भ्रमजाल है। कुछ लोग कहते हैं अखबार से, संपादकीय से निकाल के पढ़ लीजिए। कहाँ से पढ़ें निबंध, यही सबसे बड़ी दुविधा है। तो आज हम दवाई लेकर आ गए हैं आपको बताने के लिए कि देखो बस कैसे पढ़ें निबंध, कहाँ से पढ़ें। तो एक बात जो बेसिक बात है ये जान लीजिए कि कहीं से भी पढ़ के निबंध नहीं लिख पाएंगे। ये क्या कह रहे हैं सब, बिना पढ़े कैसे लिखेंगे? हाँ, कहीं से पढ़ के नहीं लिख पाएंगे। निबंध आपके भीतर से निकलेगा, जो लिखा हुआ होगा वो आपका लिखा हुआ होगा, आप किसी का कॉपी पेस्ट कर ही नहीं सकते। तो मतलब पढ़े नहीं? अरे नहीं, ऐसा कैसे, पढ़ना तो पड़ेगा, लेकिन जिस लिए आप पढ़ना चाहते हैं उस बात को समझिए। आप पढ़ना चाहते हैं कि आप कोई बना बनाया किसी का निबंध पढ़ें और जाके चेप दे, ये नहीं होता है निबंध, ये नहीं होता है। होता क्या है? होता यह है कि आप किसी का लिखा हुआ निबंध या कोई मैटर पढ़ें, उसको पढ़ के खा जाएं, पी जाएं, चबा जाएं, पचा लें। जब वो आपका हो जाए तब वो आपका निबंध बन के कागज पे उतरता है कलम से। ये बात समझनी है। तो यानी कि कहीं से पढ़ लेने से काम नहीं चलेगा, उसको पढ़ के अपने भीतर हजम कर लेने से काम चलेगा। तो गुरुजी कोई एक किताब, कोई एक मटेरियल बताओ जिससे पढ़ के हम खा लें, चबा लें और उसके बाद जाके कॉपी में वो उलझ आवे। हाँ, यूपी पीसीएस मेंस में भी लिखना है, ro-ARO मेंस में भी लिखना है। तो हम आपको बताते हैं, आपको बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग किताबों के रेफरेंस दिए होंगे। जैसे सामान्यतः जब आप किसी से निबंध की बात करते हैं तो वो आपसे कहता है कि भाई निशांत जैन की निबंध की किताब ले लीजिए, बहुत बेहतरीन किताब है, निस्संदेह भाई आईएएस हैं और हिंदी माध्यम के टॉपर रहे हैं यूपीएससी में, निस्संदेह बहुत जबरदस्त किताब है। लेकिन ये आईएएस के निबंध बहुत बेहतरीन लिखे हैं इसमें। तुम जा रहे हो ro-ARO और यूपीपीएससी का निबंध देने, तुमको लिखना है फैक्चुअल एसे। तुम्हारे सिलेबस में नौ टॉपिक ऑलरेडी दिए गए हैं, उसमें से तीन टॉपिक में निबंध लिखना है। यहां निबंध कैसे हैं? अमूर्त निबंध है। अमूर्त निबंध क्या होता है? जैसे टॉपिक लिखा है भाग्य साहसी का साथ देता है, निबंध लिखो। और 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 निबंध लिखा हुआ है रूढ़िगत नैतिकता आधुनिक जीवन की मार्गदर्शक नहीं हो सकती। ये काहे का निबंध है? आईएएस का निबंध है। पीसीएस में ro-ARO में निबंध ऐसे नहीं आते, तो ऐसी मेहनत करने का क्या फायदा। यह निबंध, अच्छा हाँ, बीपीएससी में अमूर्त निबंध पूछ लिए जाते हैं, तो बीपीएससी वाले ये किताब देख लेंगे तो बात बन जाएगी। तो कहने का मतलब यह है कि this book is best for IAS, not for UPPSC and not for RO ARO. Understood? ठीक, पहली किताब का जंजाल खत्म हो गया। दूसरी किताब गुरुजी परीक्षा मंथन की बहुत गजब किताब आई है मास्टर साहब, हमारे पास एक पुराना संस्करण ये हर बार अपडेट करते हैं, तीन सौ से अधिक निबंध लिखे हैं, अद्भुत संकलन है, सारे चेप डाले पढ़ डाले, मानव तस्करी और भारत, नक्सली हिंसा और भारत, मीटू आंदोलन, स्त्री चेतना का आह्वान, सूचना का अधिकार भ्रष्टाचार, सूचना का अधिकार जनविश्वास, खूब मैटर लिखा है गुरुजी, पढ़ ले, पढ़ ही पाओगे? ए, इतिहास की इतनी मोटी घटना चक्र अभी पढ़ने में प्राण निकले जा रहे हैं, तुम ये निबंध पढ़ पाओगे? <laughs> अच्छा हम बताते हैं करना क्या है इसका। अभी इसको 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 हम इधर बगल में रखते हैं, अभी इस पर बात करनी कुछ और कर लेते हैं। अच्छा फिर, अच्छा सर वो थोड़ी मोटी लग रही थी, घटना चक्र वालों ने बड़ी पतली किताब छापी है, ऐसी कोई किताब, और इसमें सारे निबंध लिखे हुए हैं, ये इससे पढ़ ले तो हो जाएगा। <laughs> अभी अभी इस पर भी बात करते हैं। अब हम असली बात कर लेते हैं। एक और पब्लिकेशन की एक, एक, एक नामी कोचिंग है, संस्थान का नाम लेने से वाजिब नहीं होता है। आप जानते हैं कि हिंदी में बड़ा नाम वाम और निबंध विबंध के लिए बढ़िया कोर्स वोर्स बिकता है। हिंदुस्तान में आईएएस की नामी कोचिंग है, उनकी उन कोचिंग की किताबें मार्केट में अवेलेबल हैं। आ, उनकी भी एक किताब निबंध की आई हुई है जिसमें उन्होंने यूपीपीएससी उत्तर प्रदेश के सारे निबंधों के आ, उत्तर छाप दिए हैं। वो भी ठीक किताब। तो अब पढ़ें किससे, तो अब आप समझिए, ये तो हमने बता दिया। मैंने अभी एक बात शुरू में कही कि कुछ भी पढ़िए उसको अपना बना लीजिए, अपना बना करके उसको लिखना है, अपना बना करके लिखना है। करेंगे कैसे, समझेंगे कैसे, भीतर जाएगा कैसे, तो उसका तरीका यह है कि आप कहीं से भी पढ़ें। आप परीक्षा मंथन से पढ़ लें, आप घटना चक्र की किताब से पढ़ लें, आप उस नामी संस्थान की किताब से पढ़ लें, या आप आ, योजना से पढ़ लें, या आप हम इस तरह किसी संपादकीय से पढ़ लें। निबंध कहीं से भी उठाया जा सकता है। जी मैं कह रहा हूं कहीं से भी, कहीं का पढ़ा हुआ आपके काम आए, बस वो प्रोसेस कि अपना कैसे बनाया जाए। तो समझिए, सबसे पहले आप इन किताबों के फेर में अभी मत पड़िए, मत पड़िए। जो मैं कहने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनिए। सबसे पहला काम क्या करिएगा, अब मुख्य बातें बताने जा रहा हूं। सबसे पहला काम क्या करिएगा, सबसे पहले तो आप देखिए कि आपके ro-ARO या यूपीपीएससी में निबंध का पाठ्यक्रम क्या है। नौ टॉपिक आते हैं, वो नौ के नौ टॉपिक मैं आगे ऐसी छोटी छोटी वीडियोस बनाता रहूंगा, उसमें एक मैं पाठ्यक्रम डिस्कस कर लूंगा, एक मैं how to collect your thought, हम हम बात करेंगे इस पर। लेकिन अभी आपको बता देते हैं कि आपको क्या बेसिक होमवर्क करना है। तो आप पाठ्यक्रम उठा के नौ रख लें। अब वो पाठ्यक्रम आपके सामने, उसके अलावा प्रीवियस ईयर पेपर में कौन कौन से ऐसे पूछे गए, जरा इस पर नजर डालें। पहला काम यह करना होता है कि आप जिस परीक्षा के लिए जा रहे हैं और जो सवाल आपसे पूछे जाएंगे वो कैसे पूछे जाते हैं, इस बात की मालूमात आपको होनी चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, प्रीवियस ईयर पेपर में अब तक कितने निबंध पूछे गए इसका एनालिसिस खुद से करना है। और दूसरा काम क्या करना है, आप वही प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस, मतलब आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे, एनालिसिस करेंगे और पाठ्यक्रम नौ जो टॉपिक है उनको लिख लेंगे और उसके माध्यम से एनालिसिस करेंगे। अच्छा, इस टॉपिक से आया, इस टॉपिक से आया, इस टॉपिक से आया। यह पहला काम एनालिसिस का करना है, निबंध लिखना सीखना चाहते तो। दूसरा काम क्या करना है, अगर आपको चाहे वो नामी संस्थान की कोचिंग हो, वो नामी संस्थान की किताब हो, और चाहे वो कोई योजना हो, चाहे वो संपादकीय हो, अगर आपको लगता है कि या कोई घटना चक्र हो, कोई हो, अगर किसी ने प्रीवियस ईयर पेपर जो पिछले 10, 12, 15 सालों में निबंध आए हैं उनको अच्छे, सिर्फ वही निबंध, ए परीक्षा मंथन के 300 निबंध नहीं, सिर्फ वही निबंध जो उत्तर प्रदेश ने अब तक पूछे हैं और उन 10-15 सालों के निबंधों का बढ़िया आपको देखना पड़ेगा उसकी भाषा कैसी है। अच्छे निबंध यदि लिख करके, चाहे वो कोई नामी संस्थान दे रहा हो अपने पब्लिकेशन में छाप करके, और या कोई पब्लिकेशन साधारण किताब छापने वाला पब्लिकेशन दे रहा हो, तो वो किताब आप बाजार से खरीद लाइए। बात समझ गए? वो किताब आप बाजार से खरीद लाइए जिसमें प्रीवियस ईयर पेपर के आंसर्स दिए हों। आपको आंसर रटना नहीं है, मैं आपको बता दे रहा हूं, आंसर्स दिए हों वो किताब उठा लाइए, आपको मिल जाएगी। आप बाजार में जाए, आप उनको बोले, किताब किताब की दुकान पर बोले, आप बोले कि भाई यूपीपीएससी का आ, या जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा में आरओ या किसी में भी जो निबंध अब तक पूछे गए हैं उनकी कोई सॉल्ड बुक है, आपको मिल जाएगी। मतलब आपको एसे की सॉल्ड बुक खरीदनी है, ठीक, लेवल की किताब खरीदनी, बेलेवल नहीं खरीदनी है। खरीद लाएंगे, उसको आपने अपने पास रख लिया। अब आपकी मर्जी आए, आपने जो एनालिसिस किया है आप एनालिसिस को उसमें एनालिसिस को बार बार पलट के देख लेते हैं कि अच्छा हाँ इसमें यह सवाल इस तरह से पूछा गया है, ये निबंध पूछा गया, देखिए इस निबंध को इन्होंने इस तरह से लिखा है। ये आपका एनालिसिस वाला पार्ट है। अभी आप उसमें से कुछ नहीं कर रहे हैं। आपको कहां से शुरू करना है, आपको पहुंचना है उसी लेवल पर कि जब आप वो निबंध लिख लें। आपको कहां से शुरू करना है, आपको शुरू करना है, आप कोई अखबार उठाइए, कोई अखबार, रोज का हिंदी का एनी अखबार जैसे जनसत्ता का फोटो खींच के मैंने लगा दिया। इसमें लिखा है, बदहाली से उबर नहीं पा रही किसान, किसानों के सामने हमेशा संकट बना रहता है, प्राकृतिक आपदा या अन्य किसी कारण से फसल बर्बाद हो गई तो खेती के लिए किया गया खर्च ना चुका करने चुका पाने के कारण किसानों के सामने रोटी के भी लाले पड़े जाते हैं। यानी इस एक टॉपिक में जलवायु परिवर्तन पर भी बात हुई होगी, जलवायु परिवर्तन का कृषि पर पड़ने वाला प्रभाव भी समझ में आ रहा होगा और भारत में कृषि की वर्तमान व्यवस्था समझ में आ रही होगी, करंट में कृषि में क्या चल रहा है वो समझ में आ रहा होगा। यानी कृषि और जलवायु ये दो मोटे मोटे टॉपिक एक दूसरे से इंटर रिलेट करके इस अखबार में आपको मिल गए। हर दिन कुछ ना कुछ नया आता है। अब आपको करना क्या है सर, पहले दिन निबंध लिखना है? नहीं, आप इसको पढ़िए। ये ये ब्लर ब्लर है, आपको नहीं दिखाई पड़ रहा होगा, आप अखबार में पढ़िए, आप इसको पढ़िए, पढ़ने के बाद इसको समझिए, पढ़ने के बाद इसको समझिए और समझ करके इसको अपने शब्दों में लिखने का प्रयास करिए। हो सकता है आप एक पेज लिख पावें, हो सकता है आप दो पेज लिख पावें, हो सकता है आप चार पेज लिख पावें, लेकिन अभी आप निबंध की टेंशन नहीं लेंगे। मैंने आपको बता दिया आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर पेपर सिलेबस उठा के लिख लेना है, प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस करना है और कोई भी पूर्व परीक्षा निबंध की किताब लाके, सॉल्व बुक जो अच्छी आपको लेवल की लगे वो लाके अपने पास रख लेनी है। ये काम ऐसे रख लेना है और उसके बाद यहां ए से शुरू करना है। आपने इसको पढ़ा, अपने शब्दों में लिखा, दूसरे दिन दूसरा पढ़ा, अपने शब्दों में लिखा। कोई भी एट रैंडम उठा लीजिए। आज जब आप एक बार देख लेंगे कि निबंध किस तरीके के पूछे गए हैं, तब आप संपादकीय जब पढ़ रहे होंगे तो आपको पता चलेगा ये हमारे माम आ, मुद्दे का टॉपिक मिल जाएगा, ये हमारे काम का है, ये हमारे काम का है। आप उसमें सब फिर से दुनिया भर की कहानी नहीं पढ़ेंगे। संपादकीय में बहुत सारी बातें होती हैं। अगर आपने एक बार एस्से को एनालिसिस कर लिया, आपने प्रीवियस ईयर पेपर एस्से देख लिए, तो आपको पता चल जाएगा कि ये हमारे एस्से के काम का टॉपिक है, ये नहीं है। ये आपको खुद, और ये करना खुद पड़ेगा। हाँ, कोई तुमको गोली बना के नहीं देगा, खा लो बेटा, हाँ खुद करना पड़ेगा। तो जब आपने एनालिसिस कर लिया है, अब आप अखबार पढ़ते हैं रोज और उसमें से ऐसे ही कोई एक टॉपिक उठाते हैं और उसको अपने शब्दों में लिखते हैं। जब आप कम से कम दस अभ्यास ऐसे कर लें, कम से कम दस अभ्यास, तब ग्यारहवां अभ्यास आपको जानते हैं क्या करना है? तब ग्यारहवां अभ्यास ये करना है कि उस प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व्ड किताब में से, सॉल्व्ड किताब में से एक कोई निबंध पढ़िए और जिस फॉर्मेट में वो लिखा हुआ है उसी फॉर्मेट में लिखने का अपने मन से प्रयत्न करिए, बिना देखे, बिना देखे। कम से कम दस अभ्यास ऐसे कर लीजिए, कम से कम दस अभ्यास ऐसे कर लीजिए, अखबारी अभ्यास, संपादकीय वाले अभ्यास। और आप दैनिक जागरण से पढ़ें, आप नवभारत टाइम्स से पढ़ें, आप जनसत्ता से पढ़ें, आप कहीं से भी पढ़ें भाई, हाँ कहीं से भी। आप अंग्रेजी में इससे लिखना चाहते हैं, यही प्रोसेस आप अंग्रेजी में करें, आप किसी अंग्रेजी अखबार से पढ़ें, करना यही है, प्रोसेस एक ही है। भाषा तो बस माध्यम है, वो तो बंदूक है, कारतूस आप चाहे जो डालेंगे, जो मैटर है वो कारतूस है, दगाइए खूब धाए धाए।
तो मतलब आप कम से कम दस ऐसे अभ्यास करेंगे। जब आप दस ऐसे अभ्यास कर लेंगे, यानी कि संपादकीय को पढ़ा, समझा, अपने विचार से उसको नोट कर दिया, पढ़ा, समझा, अपने विचार से नोट कर दिया, जब ऐसे दस अभ्यास कर लेंगे तब आप एक निबंध को उठाइए जो सॉल्ड पेपर में दिया हो, उसको अपने शब्दों में गढ़िए, उसको पढ़िए, समझिए, फिर अपने शब्दों में उतारने की कोशिश करिए। ये प्रोसेस है, इसको शुरू कर दीजिए, स्टार्ट कर दीजिए। फिर फिर मिलते रहेंगे, ऐसी छोटी छोटी मोटी मोटी और बात बताते रहेंगे, लेकिन ये पहला कदम दिया है, स्टार्ट फ्रॉम हेयर। आगे निबंध श्रृंखला में फिर से कोई छोटी छोटी मगर मोटी बात आपको बताएंगे। जुड़े रहिए आपके अपने चैनल hindi bhaskar पर, अपने मास्टर साहब अमरनाथ के संग। खूब खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए, सदा सर्वदा आनंदित रहिए। लेकिन जब मैं अगला वीडियो बनाऊंगा तो मैं आपसे पूछूंगा, क्या आपने ये काम कर लिया? तो ये करना शुरू कर दीजिए, कम से कम सात दिन बाद अगला वीडियो आएगा। बाकी तो आपको सवा नौ बजे जो मिलता है वो मिलता ही रहेगा, लेकिन इस वीडियो में जितनी बात बताई, दो बात बताई, क्या फिर से नोट कर लें, पूरा सिलेबस आपको लिख लेना है, उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस करना है, साथ में बाजार से एक ऐसी किताब लानी है जिसमें सिर्फ सॉल्ड पेपर दिया हो पिछले दस बारह साल का, एस्से और कुछ नहीं, वो किताब लेके आनी है। इसको आपके आपने एनालिसिस करके रख लिया है। फिर अखबार, कोई पर डे एक अखबार उठाना है, उसमें से अपने शब्दों में उसको पढ़ना है, समझना है, फिर अपने शब्दों में लिखना है। जब कम से कम दस कर लेना है तब एक निबंध उसमें से करना है। इतना कर लीजिए, उसके बाद कमेंट करके बताइएगा आप ये होमवर्क कर रहे हैं। और जब आप ये होमवर्क कर लेंगे, हमको पर्याप्त कमेंट इस वीडियो पर जब मिलेंगे कि हाँ आपने कुछ काम कर लिया है, तब हम अगला वीडियो, अगली बात, how to collect thought, विचारों को कैसे इकट्ठा करें, इस पर चर्चा होगी। बहुत बहुत धन्यवाद। खूब खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Bye bye.